नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पंचवर्षीय योजनाएँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो अभी रेलवे के एग्ज़ाम चल रहे हैं Ntpc के, पंचवर्षीय योजनाओं से लगभग हर शिफ्ट में क्वेश्चन बन ही रहे हैं। तो मैंने इस टॉपिक से जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन बनते हैं सभी को इस वीडियो में cover किया है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, आप इस पूरे वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर आपको एंड में लगे कि आज आपने कुछ नया सीखा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अब हम समझते हैं पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता देता हूं कि आज हम क्या-क्या cover करेंगे। तो पहले तो मैं आपको ये टेबल के बारे में बताऊंगा, क्योंकि डायरेक्ट इससे एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि तीसरी पंचवर्षीय योजना बताइए कब से कब तक की थी। एक नंबर का क्वेश्चन इससे पूछा ही जाता है और मैं आपको इसे रटाऊंगा नहीं, याद करने का तरीका बताऊंगा जिससे आप इजीली इसे याद कर लेंगे। और उसके बाद हम डिटेल वाइज पढ़ेंगे कि कौन सी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, क्या-क्या उसमें काम हुए, सभी कुछ जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन बनते हैं मैंने सभी इसमें cover किए हैं। तो चलिए सबसे पहले टेबल को समझते हैं। तो पंचवर्षीय योजना जैसे कि नाम से क्लियर है कि पंचवर्षीय योजनाएं आपको पता होगा पाँच साल की होगी। आपको सबसे पहले तो ये याद रखना है कि शुरू हुई कब से हुई और कब खत्म हुई। तो उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुई थी पंचवर्षीय योजना और कब तक की थी आखिरी दो हज़ार सतारह। उसके बाद आपको पता है कि Niti aayog आ गया, मैं आपको उसके आगे बताऊंगा, उसके चर्चा बाद में करूंगा। पहले पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में पढ़ते हैं। तो कई लोग क्या करते हैं, इसे याद करना शुरू कर देते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, फिर छप्पन से इकसठ। हमें ऐसा नहीं याद करना, हमें ये देखना है कि देखिए आपको ये याद होना चाहिए कि कितनी टोटल योजनाएं थी पंचवर्षीय, बारह योजनाएं थी। आप देख रहे हैं ना, पहली दूसरी तीसरी से लेकर बारह बारह पंचवर्षीय योजना बनी थी। उसमें आप ये देख रहे हैं कि तीन साल के मैंने गैप दिए हुए हैं, एक दो और ये तीन गैप हैं इसमें। ये तीन गैप इसलिए हैं कि किसी कारणवश इन सालों में पंचवर्षीय योजना नहीं बनी थी और वार्षिक योजनाएं बनी थी। वार्षिक योजनाएं बनी थी जिस कारण ये आप हाईलाइट भी मैंने कर दिया है, इसे आप याद रखेंगे ना तो बाकी आप cover कर लेंगे। तो इसे याद कैसे रखना है मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले वार्षिक योजना बनी थी जिसे योजना अवकाश का नाम दिया गया उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक। किस कारणवश ये मैं आपको आगे बताऊंगा, पर अभी अब हमको ये याद करना है कि टेबल कैसे याद करना है। तो उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर तक जिसे योजना अवकाश का नाम दिया गया, ये तीन साल तक की वार्षिक योजनाएं बनी थी। और ठीक उसके बारह साल बाद, ये याद करने का तरीका कि हाँ हम कैसे याद करेंगे, ठीक उसके बारह साल बाद फिर योजना अवकाश लिया गया और वार्षिक योजनाएं चलाई गई। फिर ठीक उसके बारह साल बाद आप देख रहे हैं ना, उन्नीस सौ छियासठ में अगर आप बारह ऐड करेंगे तो उन्नीस सौ अठहत्तर आएगा, फिर उन्नीस सौ अठहत्तर में फिर आप बारह ऐड करेंगे तो उन्नीस सौ नब्बे आएगा। तो तीन बार योजना अवकाश लिया गया और इससे काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया कि पहला योजना अवकाश कब लिया गया, दूसरा योजना अवकाश कब लिया गया और तीसरा योजना अवकाश कब लिया गया। बस आपको पहला याद होना चाहिए उन्नीस सौ छियासठ।
अब सीधा उसमें बारह ऐड करेंगे तो उन्नीस सौ अठहत्तर आ जाएगा। तब दूसरा योजना अवकाश लिया गया। अवकाश समझ रहे हैं ना कि पंचवर्षीय योजना को छोड़कर वार्षिक योजना चलाई गई, जिसे योजना अवकाश का नाम दिया गया। फिर उन्नीस सौ अठहत्तर में बारह पे ऐड कर देंगे तो उन्नीस सौ नब्बे आ गया। बस ये आप याद रखना है कि पहला जो योजना अवकाश था ये तीन सालों के लिए था, दूसरा दो सालों के लिए था और तीसरा भी दो सालों का। बस पहले ही जो था वो तीन सालों के लिए था और तीन ही योजना अवकाश थे और बारह बारह साल के बाद योजना अवकाश लिए गए। अब देखिए आप टेबल कैसे ईजिली याद करते हैं। आपको तीन गैप पता लग गए, पहली और दूसरी और तीसरी तो आपको ईजिली याद हो जाएंगे, पाँच पाँच साल के थे। देखो पहले उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, दूसरा भी छप्पन से इकसठ और तीसरा इकसठ से छियासठ, पाँच पाँच साल के। तीसरे के बाद गैप लिया गया। ये क्यों क्यों लिया गया मैंने पहले भी आपको बताया, आगे मैं बताऊंगा। तो तीन साल का योजना अवकाश था। अब इसके बाद आपको सीधा याद होना चाहिए, इसके बाद प्लस बारह, उन्नीस सौ अठहत्तर में ही योजना अवकाश होगा और उसके बीच में लगातार योजनाएं चलेंगी, दो दो बार लगातार, चौथी पाँचवीं आपको याद रख, याद हो ही जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर चौहत्तर, फिर चौहत्तर से अठहत्तर, फिर उन्नीस सौ अठहत्तर से बारह साल ऐड करेंगे तो उन्नीस सौ नब्बे आएगा। तो जो तीसरा और आखिरी योजना अवकाश था उन्नीस सौ नब्बे में, उसके बीच में भी दो योजनाएं चली थी, एक छठी और सातवीं, पाँच पाँच साल के बाद। और तीसरे योजना अवकाश के बाद लगातार पंचवर्षीय योजनाएं चली थी, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। तो अगर हम गैप को याद कर लेते हैं तो ईजिली हम पूरे टेबल को याद कर लेते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आगे अब हम देखते हैं टेबल के बाद, जैसे मैंने योजना अवकाश के बारे में बता दिया, अब हम पढ़ते हैं योजना आयोग के बारे में। क्योंकि जो पंचवर्षीय योजनाएं थी इसे लागू कौन करेगा, कोई ना कोई तो बॉडी होनी चाहिए ना। तो योजना आयोग बनाया गया। तो इससे क्या प्रश्न बनता है कि योजना आयोग का गठन, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है एक नंबर का कि योजना आयोग का गठन कब किया गया। तो योजना आयोग का गठन पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास ईस्वी को किया गया। और जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं वही इसके अध्यक्ष होते हैं। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो वही उस समय इसके पहले अध्यक्ष बने थे। और इसके उपाध्यक्ष कौन थे पहले, ये भी पूछा गया क्वेश्चन, तो गुलजारी लाल नंदा थे। ये भी Ntpc के एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था कि योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे, तो याद रखिएगा गुलजारी लाल नंदा जी उसके उपाध्यक्ष थे। लेकिन जो योजना आयोग बनाई गई, सरकार ने योजना आयोग तो बना दी पंचवर्षीय योजनाएं लागू करने के लिए, लेकिन इसको एग्जीक्यूट हो रहा है अच्छी तरह से कि नहीं, जो पैसा सरकार लगा रही है सही तरह से इसका इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं, इसके लिए कोई गवर्निंग बॉडी नहीं थी। तो उसके एग्जीक्यूशन के लिए एक बॉडी बनाई गई जो ये देखी कि जो ये पंचवर्षीय योजनाएं हैं ये सही तरह चल रही हैं कि नहीं, जो पैसा पहुंचाया जा रहा है जनता तक पहुंच रहा है कि नहीं, इसके लिए एक बॉडी बनाई गई जिसका नाम था नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, जिसे क्या कहा गया, राष्ट्रीय विकास परिषद। गठन हुआ था उन्नीस सौ पचास को, लेकिन उसके दो साल बाद छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसका गठन किया गया। किसका? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया, जिसे एनडीसी कहते हैं। और इसका उद्देश्य क्या था कि जो योजना आयोग द्वारा लागू की गई पंचवर्षीय योजनाएं थी ये ठीक तरह से संचालित हो रही हैं कि नहीं, बस इसका यही उद्देश्य था। तो चलिए अब हम डिटेल वाइज योजनाओं को पढ़ना शुरू करते हैं। बस जितना कुछ मैंने लिखा है इतना ही आपको पढ़ना है, इतना इनफ है, बस इससे बाहर प्रश्न नहीं बनेगा। सबसे पहले तो अवधि आपको याद होना चाहिए, मैंने टेबल में याद ही करा दिया कि शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन से, तो पाँच साल चली थी तो उन्नीस सौ छप्पन तक, इससे तो आपको याद हो गया। दूसरा मॉडल, दो योजनाएँ थी जिनके मॉडल पूछे जाते हैं, एक पहली पंचवर्षीय योजना और दूसरी पंचवर्षीय योजना, काफ़ी बार पूछे गए हैं। मॉडल मतलब कि किसने इसकी रूपरेखा तैयार की कि कहाँ पर फोकस करना है, इस योजना में हमें कहाँ पर पैसा लगाना है, इसको मॉडल कहा जाता है। तो हेरोड डोमर मॉडल, पहली पंचवर्षीय योजना का मॉडल किसने तैयार किया था? तो हेरोड डोमर मॉडल ने। और इसका उद्देश्य क्या था, मतलब हमें पहली पंचवर्षीय योजना में किसमें फोकस किया हमने? तो भारत, जैसे आपको पता है आज़ादी के बाद वैसे भी शुरू में ही भारत एक कृषि, मतलब कृषि पर ही इसकी जो अर्थव्यवस्था थी वो निर्भर थी। तो पहले कृषि पर विकास किया गया। तो जब कृषि पर विकास कैसे किया जाएगा, उसके लिए हमें क्या शुरू, कृषि के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़ क्या है? तो सिंचाई परियोजनाएँ। तो उस समय प्रमुख कार्य भी क्या हुए थे? तो इस योजना काल में कई बड़ी सिंचाई परियोजनाएं शुरू की गई थी, जैसे भाखड़ा नंगल परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना और व्यास परियोजना। तो अब इसको याद कैसे करेंगे, देखिए वहाँ पर हमें ये पूछा जाता है एग्जाम में कि जैसे भाखड़ा नंगल परियोजना किस पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई, तो आपको सीधा दिमाग में ये रखना है कि शुरुआत में कृषि पर विकास किया गया। तो कृषि के लिए सिंचाई की जरूरत है, तो जितनी भी सिंचाई की परियोजनाएं थी वो पहली पंचवर्षीय योजना में लागू की गई थी। अब उसके बाद हम देखते हैं दूसरी पंचवर्षीय योजना। तो उससे पाँच साल पहले उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, फिर छप्पन से इकसठ, ये दूसरी अवधि थी, ठीक है। उसके बाद इसका मॉडल किसने तैयार किया था? तो इसका मॉडल तैयार किया था पीसी महालनोबिस। किसने? पीसी महालनोबिस मॉडल कहा जाता है दूसरी पंचवर्षीय योजना का। और इसमें क्या उद्देश्य था, मतलब मेन फोकस इसमें किसमें किया गया? तो पहले पंचवर्षीय योजना में तो हमने कृषि पर फोकस किया, पर भारत में कृषि की जैसे पता है कृषि के साथ साथ रोजगार भी चाहिए, क्योंकि जो कृषि है ये सीजनल होती है और ज़्यादातर बेरोजगार ही रहता है आदमी। तो उसके साथ साथ औद्योगिक विकास भी चाहिए, कारखाने भी चाहिए, तो फिर औद्योगिक विकास पर जोर दिया गया। तो औद्योगिक विकास के लिए क्या करना पड़ेगा, कारखाने लगाने पड़ेंगे। तो इसी पंचवर्षीय योजना में दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला के इस्पात कारखाने लगाए गए। और ये क्वेश्चन अभी पूछा गया था, इसीलिए मैंने cover किया है कि उसमें पूछा गया था कि राउरकेला इस्पात कारखाना कब लगाया था, तो ये दूसरी पंचवर्षीय योजना में लगा था। और आप इसको याद कैसे करेंगे, डायरेक्ट आपको याद हो जाएगा, क्योंकि जब औद्योगिक विकास कैसे होगा, जब कारखाने लगेंगे। तो कौन सी पंचवर्षीय योजना में औद्योगिक विकास हुआ था? दूसरी में। और कौन कौन से जो ये दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला कारखाने कब लगे थे? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में लगे थे, ठीक है। फिर उसके बाद तीसरी पंचवर्षीय योजना आई, तो ये सीधे डायरेक्ट पाँच साल, क्योंकि अभी कोई योजना अवकाश नहीं है। तीसरे के पंचवर्षीय योजना के बाद ही योजना अवकाश आया था, तो उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक। और इसमें क्या उद्देश्य रखा गया? तो इसमें उद्देश्य रखा गया आत्मनिर्भरता और कृषि एवं उद्योग दोनों का विकास। पहले में कृषि का विकास, दूसरे में औद्योगिक विकास, और इसमें दोनों कृषि और औद्योगिक दोनों विकास रखे गए, ठीक है। तो औद्योगिक और कृषि दोनों विकास रखे गए, तो दोनों पर फोकस किया गया। तो जो औद्योगिक विकास था उसके तहत क्या किया गया कि सोवियत संघ की सहायता से झारखंड में बोकारो आयरन और स्टील इंडस्ट्री की स्थापना की गई। किसकी? बोकारो आयरन और स्टील इंडस्ट्री की स्थापना की गई तीसरी पंचवर्षीय योजना में। और आपको जैसे कि उद्योग का विकास तो हो गया, कृषि का विकास भी करना था, तो उसके लिए इस साल क्या किया गया, इस पंचवर्षीय योजना में हरित क्रांति की भी शुरुआत हुई थी। तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया था, हरित क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? तो तीसरी पंचवर्षीय योजना में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। और सबसे असफल योजना भी तीसरी पंचवर्षीय योजना ही थी। क्यों ऐसा क्यों था, मैं आपको बताता हूँ। जैसा कि आप समय पर गौर करेंगे तो उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक ये थी तीसरी पंचवर्षीय योजना। तो आपको पता होगा कि उन्नीस सौ बासठ में भारत का जो चीन से युद्ध हुआ, तो एक युद्ध हुआ भारत का चीन से, उसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ में फिर पाकिस्तान ने भारत पर हमला कर दिया, तो फिर भारत का पाकिस्तान से युद्ध हुआ और पाकिस्तान को आपको पता ही है, बाकी तो इतिहास ही है। और उसके बाद उन्नीस सौ छियासठ में सूखा भी पड़ गया, मतलब कंगाली में आटा गीला। पहले तो दो युद्ध भारत ने झेले और उसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ में सूखा, भयंकर सूखा पड़ा था, जिस कारण ये जो योजना थी ये सबसे असफल योजना थी। मतलब जो जो भी टारगेट रखा था भारत ने इस पंचवर्षीय योजना में कि हम इतनी जीडीपी को हासिल करेंगे, उतना उसकी आधी हासिल हुई थी, ठीक है ना। तो सबसे असफल योजना कौन सी थी? तीसरी पंचवर्षीय योजना। और कारण आपको पता लग गया कि उसमें भारत का चाइना से युद्ध हुआ, फिर पाकिस्तान का युद्ध हुआ, फिर सूखा पड़ गया। इसी कारण था जो मैंने आपको अब बताया था ना कि योजना अवकाश क्यों लेना पड़ा, इसी कारण, क्योंकि इतना इतना कुछ होने के बाद जो भारत की जो अर्थव्यवस्था थी ये पटरी से उतर चुकी थी। इसके लिए अब क्या किया गया कि हम पंचवर्षीय योजना नहीं बनाएंगे, हम वार्षिक योजना चलाएंगे, ताकि जो भारत की अर्थव्यवस्था है पहले इसको पटरी पर लाया जाए, फिर हम रखेंगे टारगेट। इसलिए तीन साल की वार्षिक योजनाएं बनाई गई, जिसे योजना अवकाश का नाम दिया गया। इसीलिए लिखा मैंने कि तीसरी पंचवर्षीय योजना के विफल होने के कारण इसे रोक दिया गया और तीन वर्षों की अवधि के लिए वार्षिक योजना चलाई गई। अब उसके बाद फिर लगातार चलेगी और इसके बारह साल बाद फिर योजना अवकाश लिया जाएगा, ठीक है ना। तो चौथी पंचवर्षीय योजना, अब इसमें कोई मॉडल हमने याद नहीं रखना, बस इसका अवधि आपको याद रखनी है उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर। जैसे आपको पता है कि तीन साल का अवकाश लिया गया, उसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर पाँच साल की योजना चली। और इसमें क्या उद्देश्य था कि स्थिरता के साथ आत्मनिर्भरता और कृषि तथा सिंचाई पर महत्व दिया गया, कृषि और सिंचाई पर महत्व दिया गया। सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें कि इसी योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सबसे अधिक रही थी। मतलब जितनी भी पंचवर्षीय योजना बनी थी सबसे अधिक कृषि दर किस पंचवर्षीय योजना में थी, तो याद रखिएगा चौथी पंचवर्षीय योजना में। और इसमें प्रमुख कार्य क्या हुए थे, तो चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो इसरो की स्थापना भी इसी पंचवर्षीय योजना में थी, ये तो दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चौथी पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, नेशनलाइजेशन हुआ था, और जो इसरो की स्थापना भी चौथी पंचवर्षीय योजना में ही हुई थी। तो चौथे के बाद अब हम पढ़ते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है। तो इसका अवधि थी उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर तक और इसका उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर बल। ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, आपसे पूछा क्या जाएगा मैं आपको डायरेक्ट बताता हूँ। आपसे ये पूछा जाएगा कि गरीबी हटाओ का नारा कब दिया गया। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर के दौरान इंदिरा गांधी की सरकार थी और गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था कब, पांचवी पंचवर्षीय योजना में। आपको से बस यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए गरीबी हटाओ का नारा कब दिया गया था, तो आपको बताना कि पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान। और ये एक इकलौती ऐसी योजना थी पंचवर्षीय योजना जो केवल चार साल चली थी, बाकी जितनी भी पंचवर्षीय योजना है पाँच साल चली थी। हाँ, योजना अवकाश वो अलग बात है, उसे पंचवर्षीय योजना में काउंट नहीं किया गया, लेकिन ये इकलौती पंचवर्षीय योजना थी जो केवल चार साल चली थी। और आप इसे याद कैसे रखेंगे, पंचवर्षीय योजना कितने साल की होती है, पाँच साल की, तो पांचवी ही पंचवर्षीय योजना थी जो केवल चार साल की थी। पंचवर्षीय योजना पाँच साल की होती है, लेकिन जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी ये केवल चार साल की थी, इसे आप याद रख सकेंगे। और गरीबी हटाओ का नारा भी इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया था। ये चार साल क्यों चली थी? इसके पीछे ये कारण था कि जो चार साल के बाद क्या हुआ, इंदिरा गांधी की सरकार गिर गई थी और जनता पार्टी की सरकार आ गई। तो जो जनता पार्टी की सरकार में प्रधानमंत्री बने थे मोरारजी देसाई जी, और उनकी सरकार ने क्या किया कि वो जो पंचवर्षीय योजना थी उसे बंद कर दिया और वार्षिक योजना चलाई दी, चलाई गई। तो वार्षिक योजना दो साल की चलाई गई, जिसे दूसरा योजना अवकाश का नाम दिया गया। तो मोरारजी देसाई के नेतृत्व में पंचवर्षीय योजना को बंद कर दिया गया और वार्षिक योजना चलाई गई। तो मोरारजी देसाई की सरकार दो साल ही चली, उसके बाद फिर से इंदिरा गांधी की सरकार आ गई और उन्होंने छठी पंचवर्षीय योजना को लागू कर दिया। तो छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि कब तक रही? 1980 से उन्नीस सौ पचासी तक। और मेन उद्देश्य क्या रखा गया? जैसे कि आपको बताया ना, पांचवी पंचवर्षीय योजना में उन्होंने क्या उद्देश्य रखा था कि गरीबी हटाना है, पर वो चार साल ही चली, फिर आगे वही उद्देश्य रख दिया गया गरीबी उन्मूलन, मतलब गरीबी को हटाना है, और उसके साथ जोड़ दिया गया कि रोजगार में वृद्धि करनी है। तो रोजगार में वृद्धि कैसे होगी कि हमारे जैसे भारत की जो अर्थव्यवस्था थी कृषि पर आधारित थी, तो ज़्यादा से ज़्यादा कृषि को लोन देने के लिए, तो इसीलिए उस साल क्या किया गया, नाबार्ड की स्थापना की गई। और यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी, तो छठी पंचवर्षीय योजना में की गई थी। नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या होती है? National Bank for Agriculture and Rural Development, मतलब कि एक ऐसा बैंक जो कि एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट करेगा, मतलब कि कृषि पर जो आधारित है उनको लोन देगा और ग्रामीण विकास करेगा। इसलिए छठी पंचवर्षीय योजना में नाबार्ड की स्थापना की गई थी, आपको याद रखना है। उसके बाद हम देखते हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना। तो ये सातवीं पंचवर्षीय उसने पाँच साल बाद उन्नीस सौ पचासी से नब्बे, और इसका उद्देश्य क्या था? रोजगार, शिक्षा तथा जन स्वास्थ्य का विकास। ये तीनों आपको ये मतलब पूछा नहीं जाएगा रोजगार, शिक्षा तथा जन स्वास्थ्य का विकास, मैं आपको बताता हूँ इसमें पूछा क्या जाएगा। तो इसमें प्रमुख कार्य क्या होते हैं कि पहली बार क्या होता है गरीबी की माप, यही पूछा जाएगा कि गरीबी की माप सबसे पहले इस योजना के दौरान किस कमेटी ने की थी? लक्कड़वाल समिति द्वारा की गई थी। कि पहली पहली बार हमें देखा गया कि जैसे हम कहते हैं कि गरीबी हटाओ, पर पता भी तो होना चाहिए कि कौन किसे गरीब कहा जाए, किसे अमीर कहा जाए। तो जो ये डेफिनेशन थी गरीबी की माप सबसे पहले इस योजना के दौरान लक्कड़वाल समिति, कौन सी कमेटी याद रखना है, लक्कड़वाल समिति, इसी ने बताया था कि कौन गरीब है, मतलब कितनी कैलोरी भोजन किसको नहीं मिल रहा है, किसके पास किस चीज़ से वंचित है, वो गरीब कहलाएंगे। तो इसी के लिए भोजन, काम और उत्पादन का नारा भी इसी योजना में दिया गया। किसका? भोजन, काम और उत्पादन, ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है कि गरीबी की माप कौन सी पंचवर्षीय योजना में हुई थी? सातवीं पंचवर्षीय योजना में। किसने? लक्कड़वाल समिति। और भोजन, काम और उत्पादन का नारा भी इसी योजना के दौरान दिया गया था। और इसके बाद तीसरा योजना अवकाश ले लिया गया। तीसरा योजना अवकाश क्यों लिया गया? क्योंकि जो 1990 से उन्नीस सौ बानवे के दौरान भारत आर्थिक संकट से जूझ रहा था, इसी कारण वार्षिक योजना फिर से चलाई गई, क्योंकि ताकि जो भारत की अर्थव्यवस्था से थी वो फिर से पटरी पर आ सके, इसलिए फिर से वार्षिक योजना चलाई गई। और यह तीसरी और आखिरी योजना अवकाश था। उसके बाद फिर से लगातार पंचवर्षीय योजना ही चली थी। फिर आगे देखते हैं आठवीं पंचवर्षीय योजना। इसकी अवधि थी उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे और उद्देश्य क्या था कि मानव संसाधन का विकास। सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होती है? ह्यूमन डेवलपमेंट। तो मानव संसाधन का विकास किया जाए और इसके लिए क्या किया गया कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना चलाई गई। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में चलाई गई थी, शुरू की गई, ये भी याद रखना कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना कब शुरू की गई, तो ये आठवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को, ठीक है ना।
उसके बाद हम देखते हैं ये नौवीं और दसवीं पंचवर्षीय योजना, इसे एक साथ कवर कर लेते हैं क्योंकि इससे ज़्यादा कुछ पूछा नहीं जाता, पर फिर भी आप इसे कवर कर लें। दसवीं पंचवर्षीय योजना से पूछा जाता है, पहले हम नौवीं को देखते हैं। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना उसके पाँच साल उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो। इसका उद्देश्य क्या क्या रखा गया कि न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास। न्यायपूर्ण वितरण मतलब कि जो भी हम सरकार दे रही है पैसा वो न्यायपूर्ण सही तरह से जाए और समानता के साथ विकास, ठीक है ना। तो दसवीं पंचवर्षीय योजना देखते हैं क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं हैं, फिर भी हमने पढ़ लिया। दसवीं पंचवर्षीय योजना से क्वेश्चन बनता है और क्या बनता है मैं आपको बताता हूँ। पहले तो इसकी अवधि याद रखनी है कि 2002 से 2007, और गरीबी और बेरोजगारी को समाप्त करना इसका उद्देश्य था। पूछा इसमें यह जाता है कि अगले दस वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दुगनी करना, ये उद्देश्य कब रखा गया था? तो ये दसवीं पंचवर्षीय योजना में रखा गया था। सीधा आप इसे याद कैसे कर सकते हैं, एक तो दसवीं पंचवर्षीय योजना और दस वर्षों में ही प्रति व्यक्ति आय को दुगनी करना, कि इसमें यह उद्देश्य रखा गया था कि हम भारत जो है आने वाले दस सालों में जो उसकी प्रति व्यक्ति है उसे दुगना कर देगा। तो ये दस दस वर्षों में लक्ष्य रखा था और दसवीं पंचवर्षीय योजना में ये लक्ष्य रखा था। इसे आप सीधा ये लिंक कर सकते हैं, ठीक है ना। अब उसके बाद हम देखते हैं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। अब बस यही दो बच्ची हमारी, एक ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना और बारहवीं पंचवर्षीय योजना। तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि थी 2007 से 2012 तक और इसका उद्देश्य रखा गया कि तीव्रतम और समावेशी विकास, यानी भारत की रैपिडली ग्रोथ होनी चाहिए, तीव्रतम और समावेशी विकास। और आखिरी योजना है पंच बारहवीं पंचवर्षीय योजना, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूछी जाती है कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक की थी, तो आप इसे सीधा याद रख सकते हैं कि 2012 से सतारह। कैसे? एक तो ये बारहवीं पंचवर्षीय योजना शुरू भी 2012 में हुई, सीधे आप याद रख लेंगे 2012 में कौन सी योजना शुरू हुई थी, तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना, और पाँच साल ऐड कर देंगे तो 2012 से सत्रह इसकी अवधि सीधे डायरेक्ट निकल जाएगी। और इसका उद्देश्य क्या था, वही पुराना तीव्र और समावेशी, पर साथ में जोड़ा क्या गया, सतत विकास। सतत विकास क्या कि उस दौरान यूएनओ की मीटिंग हुई थी और जितनी भी डेवलपिंग कंट्री थी उनके साथ उन्होंने कुछ सत्रह पॉइंट दिए थे। सतत विकास के अंदर सत्रह पॉइंट आते हैं, जैसे गरीबी मिटाओ, भुखमरी दूर करना, ये सब कुछ सत्रह पॉइंट थे जिससे फोकस करना था। तो भारत ने इसे अपने पंचवर्षीय योजना में जोड़ लिया कि हम भी ये सतत विकास जो है फॉलो करेंगे और ये जो सत्रह पॉइंट है इन्हें प्रॉपर फॉलो करेंगे, ठीक है ना। तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, तीव्र समावेशी और सतत विकास। उसके बाद क्या हुआ कि एक जनवरी 2015 को, जैसा कि आप जानते हैं कि मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव से योजना आयोग, जो ये प्लानिंग कमीशन था, इसकी जगह एक नई संस्था आई जिसे Niti aayog का नाम दिया। अब वही Niti aayog है जिसके दौरान ये सरकार हमारी काम कर रही है। तो अब पंचवर्षीय योजना जो प्लानिंग कमीशन था उसे ख़त्म कर दिया गया और 2015 में ही Niti aayog का गठन कर दिया गया। तो आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।